करते हैं। मेरा नाम काजल है। मेरी उम्र 21 साल है। बात मेरी दी के शादी के सात दिन बाद का है। मेरी जीजाजी 24 साल के और खूबसूरत का राजा है। वो बहुत ही मस्त इंसान है। बात एक दिन की है जब मैं घर पे अकेली थी, क्योंकि माँ और पापा देवघर पूजा करने गए थे और दीदी भी उनके साथ गई थी। भाई जो कि दिल्ली में पढ़ाई करता है। असल में जीजाजी शादी के चार दिन ही में वो अपने घर चले गए थे, क्योंकि उनका कोई एग्जाम था और एग्जाम देकर वो सीधे यही आ गए। वो पहले किसी को बताए नहीं कि मैं आ रहा हूँ, नहीं तो माँ पापा और दीदी पूजा करने देवघर नहीं जाती। देवघर पटना से करीब 200 किलोमीटर है, इसलिए वो लोग अगले दिन सुबह ही लौटेंगे। जीजा जी शाम को पांच बजे आ गए। मैंने उनके लिए खाना बनाया और दोनों मिलकर खाना खाए। फिर हंसी मजाक का दौर चल पड़ा। मेरी गाल को छू देते मुझे बुरा नहीं लग रहा था, क्योंकि वो बड्डे ही सुंदर और गठीला बदन है। उनका आज मौका था किसी के साथ रहने का। मैं भी सोच ली कि चलो अभी तो मेरी शादी होने में टाइम है, पर उसका मजा लिया जाए। मैंने भी उनके सामने कुछ ऐसी हरकतें की, तब वो पूरी तरह से खुल गए और बात मेरी शरीर दबाने तक की आ गई। मैंने भी सोचा कि आज आनंद का मजा लिया जाए। जीजा जी के लिए हमने खाना बनाया, हम दोनों मिलकर खाना खाया, फिर आपस में बातें करने लगा। मैंने जीजा जी से पूछा, शादी से पहले आपकी कोई गर्लफ्रेंड थी? उन्होंने कहा, हाँ एक थी, लेकिन अब नहीं है। फिर जीजा जी ने मुझसे पूछा, तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड है? तो मैंने कहा, मेरा कोई नहीं है, मैं अकेले हूँ, लेकिन कोई बनता ही नहीं। तभी मैं रोने लगी। जीजा जी मेरे आंसुओं को पोंछते हुए बोला, क्यों रो रही हो? तो मैंने कहा, मेरा भी मन होता है कि मैं भी जिंदगी का आनंद लूं, लेकिन कैसे लूं? तभी जीजा जी ने कहा, कोई बात नहीं, कोई नहीं है तो क्या हुआ, मैं हूं न। फिर मैं शांत हो गई। कुछ देर बाद मैं कमरे में सोने चली गई। थोड़ी देर बाद जीजा जी सोने या गए और मुझे इशारे इशारे में सब कुछ बता दिया जिसके लिए मैं तड़पती थी। फिर मैंने जीजा जी से कहा, मुझे नींद नहीं आ रही है, चलिए कोई गेम खेलते हैं। तभी जीजा जी ने कहा, सांप और सीढ़ी का खेल खेलते हैं। हम दोनों गेम खेलना शुरू कर दिया। गेम खेलते खेलते बहुत रात हो चुकी थी। गर्मी का मौसम था। मैं गया है और मुझे नींद भी आ रही है। तभी जीजा जी ने मुझसे पूछा, गेम खेलकर संतुष्टि मिली? मैंने कहा, आज तक मैंने ऐसा गेम कभी नहीं खेली थी, मुझे बहुत मजा आया। फिर मैं सो गई। अगले दिन दीदी लोग पूजा करके घर वापस आ गई। फिर दीदी जीजा के साथ ससुराल चली गई। तो दोस्तों, कहानी आपको किसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मिलते एक और नई कहानी के साथ, तब तक अपना।